एक बार फिर कपिल के शो में पवन अरू के रिष्टे को लेकर तरहें तरहें की बाते बन रही हैं और इनों ने इन दौर में जाकर जो क्वालिटी टाइम इस पैंड के उसकी भी खुब चर्चाएं हो रही हैं और फैंस को अंदाज है कि सुपर स्टार सिंगर टू के सेट पर शाहिदी ये दोनों बच पाएं वरना हर रोज इनका नाम जोड़ा जाएगा कपिल के शो में कपिल ने कहा कि अरूनिता तुमारे भी बहुत रिष्टे आ रहे होंगे कपिल का मतलब कहीं न कहीं इस तरफ इशारा कर रहा था कि पवन का रिष्टा आया की नहीं आया अरूनिता ने आज भी मना कर दिया और पहले भी मना कर दिया था इंडियन आइडल शो में कई बार पवंदीप अरुंता का नाम एक साथ जोड़ा गया था जिसके बाद रिलेशनशिप की अठकले तेच हो गई थी है दर्शिकों को भी दोनों की जोड़ी काफी पसंद आ रही है अरुंता ने खुद का नाम पवंदीप से जोड़ा जाने पर साथ इंकार कर दिया था अरुंता ने कहा था कि इंडियन आइडल शो के बाद अक्सर लोग उनके और पवंद के बारे में बाते करते दिखते हैं लोगों का कहना है कि हम दोनों प्यार में हैं लेकिन एक बात बता दू कि एस शो ने हमारे बीच दोस्ती का स्पेशल रिष्टा काइम किया है हमारे पास अभी भी काफी टाइम है दोनों अपने काम पर फोकस दे रहे हैं रही बात शादी की तो जब तक मैं अपना कर्यर मुकाम तक नहीं पहुचाऊँगी तब तक शादी के बारे में नहीं सो सकती फ़ी पवन को लेकर मेरे दिल में कुछ भी नहीं है इसे पहले पवनदीप राजन ने कंटेंस्टेंट अरुनिता कांचिलाल को लेकर अपने दिल की बात कही थी पवंदीप ने भी कहा था कि हम सभी कंटेंस्टेंड ने एक साथ अच्छा वक्त विताया है ना सिफ अरुनिता बलकि हम सब एक दूसरे के काफी क्लोज हैं पवंदीप ने आगे कहा कि वक्त के साथ ही लोगों को इस बात का पता चल जाएगा कि मेरे और अरुनिता के वीच क्या है और क्या नहीं है हम सिफ एक अच्छे दोस्त हैं अब देखना होगा कि सुपरस्टार सिंगल टू के सेट पर ये ऐसे सवालों से कैसे निप्टेंगे इस बार फिर कपिल के शो में पवा नरु की बेज़ती की गई इस बार भी पवा नरु बुला कर एक साइड में बैठाल दिया गया जैसे पिछली बार किया था इस बार फैंस को उमीड थी कि कपन शर्मा इस बार पवा नरु को स्पेशल स्वागत करेंगे उनका स्पेशल इंटरव्यू लेंगे लेकिन इस बार भी बही हुआ जो पिछली बार हुआ था जबकि इनकी जंग है अलका याग ने हिमेश रिश्मिया जावेद अली के साथ शो कम्प्लीट किया गया माना कि ये लोग शो के जर्जिस हैं लेकिन पवन अरू भी शो के कैप्टेन है तो उन्हें इनके बरावर क्यों नहीं बैठाला गया हर बार कपिल अपने शो की टी आर्पी के लिए पवन अरूनीता और उनके साथियों का इस्तमाल करते हैं अजो यहां फैंस कुछ ऐसा ही कॉमेंट्स कर रहे हैं जब कपिल के शो की एक छूटी सी जलग देखी गई कपिल शमा अपने शो में जडिस का स्वागत करते हैं उसके बाद कैप्टन का स्वागत करते हैं और यह सारे कैप्टन यानि पवन अरू दान शायली सलमान सबके सब गाना गाते हुए शो में एंट्री करते हैं इनके साथ शो की कंटेंस्टिन भी होते हैं पपा नारुनीता इनके ही साथ गाना गाते दिखाई देने हैं और फिर शो से यह अच्छानक सब गाइब भी हो जाते हैं क्या कपिल ने इन्हें यहां भी गाने के लिए ही बुलाया था कुछ ऐसे ही सवाल पूछे जाना है कपिल से ऐसा महसूस कर रहा है कि पवन अरुनिता के इस शो में बेज़ती की गई है उनका सिर्फ इस्तमाल किया गया है इस बार भी कपिल ने पवन अरुनिता से कुछ ऐसे सवाल पूछे जिससे सब भी के होश रुणने वाले हैं इतायने इस बार कपिल ने पवन अरुनिता को डांस करने का चैलेंज भी दिया पवन अरुंता दोनों कपल डांस करते हैं कुछ पिक्टर्स इनके डांस वाली देखी जा रही है उनमें पवन अरुंता को डांस के स्टेप करते देखा जा रहा है अलाकि पवन अरुंता इसमें भी खोश है क्योंकि उनका मानना है कि ये ऐसे छोटे छोटे काम करते ही वो एक दिन बड़ा काम करेंगे और काम कोई भी छोटा या बड़ा नहीं होता है एक दिन वो दिन आएगा जब इनने special show में बुला कर इनका special इंचपनू लिया जाएगा वहीं आपको बता दे कि इस बार तो कपिल ने हमेश रिश्मिया को भी नहीं छोड़ा उन्हें भी टॉंट मारा हमेश रिश्मिया ने जब आशकी गाने को तेज अवाज में गाया तो कपिल ने कहा कि तुमने काफी उची अवाज में गाना गाया है वह वह दूआ करते हैं कि आपकी बार एरोप्लेन में गाना गाओ और अगर आपकी वेर्ड बढ़ जाए तो आप एर होस्टेजी लगोगे ऐसा मजाग सुनकर सब हस पड़े और हिमेश रिश्मिया को भी हस गाई लेकिन हिमेश रिश्मिया की चैरे की हस ही कुछ देरवार गायब भी हो जाती है पवन अरुनीता का नाम अब अलग-अलग लेना मूग को भी अच्छा नहीं लगता है फैंस और दर्शकों को कैसा लगता होगा वो तो वही जाने अरुदी आप लोगों के दिलों में ऐसे राज कर रहे हैं कि दर्शक इने एक साथ देखने के लिए मौकों का इंतजार करते हैं और आप दर्शकों के लिए ये खास मौका भी मिल गया है जब पवन अरु एक साथ एक मंच पर काफी दिन तक टाइम स्पेंड करने वाले हैं मौच मस्ती करते दिखेंगे और बहुत सी क्यूट मज़ेदार वीडियो भी इनकी आने वाली हैं इंतजार हो रहा है जब पवन अरु इस मंच पर नाकेवल रुमैंटिक गाना गाएंगे बलकि एंटिटेंट्मेंट के लिए ये जोड़ी डांस भी करने वाली है जिसका इंतजार भाई बे सब्ली से क्या जा रहा है और अरुनिता तो अपने क्योट लुक से पवन को पागल करने वाली हैं इस वक्त इनकी जो फोटो वाइरल हो रहे हैं उसको लेकर खुब चाचाहे हो रहे हैं तरसल एक फोटो में पवन अरुन्ता को पहत लोज होते देखा गया पवन अन्ता की कमर पर हक से हाथ रखे हुए हैं उनकी कमर को पकड़ कर फोटो क्लिक कर वा रहे हैं जिए यह फोटो उस वक्त का है जब यह यूएस में थे यह फोटो इस वक्त खुब वाइरल ओरे और कॉमेंट्स की तो बाड़ आई हुए है हाला कि यह फोटो यूएस टूर के वक्त की है जब एक इंटेंस टूर की परफॉर्मेंस में आरुनिता ने ब्लू साइनिंग शोट और पैंक पहनी थी तो वहीं पवन ने फ्रिंटर शोट, जीन्स और उत्रा खंट की क्या अप लगाई हुई थी जबरदस परफॉर्मेंस देने के बाद पवन अरु का इंटरव्यू लिया गया और इस बीच पवन अरु इंटरव्यू में इतने जादा खो गए, इतने जादा खुश थे कि उन्हें पता ही नहीं चला कि वो एक दूसरे के इतने क्लोज होकर खड़े हैं पवन अरुनिता की कमर को प्यार से पकड़ कर पोस देते हुए नजर आए, जबकि अरुनिता भी पवन के कंदे पर सिर्ष रख कर हक से पोरुश दे रही हैं तो इस फोटो के लिए आप क्या कहेंगे, आपके बन में क्या विचारा आ रहा हैं, कॉमेंट बॉक्स में लिख कर बता सकते हैं हाली में अरुनिता कांची लाले USA से एक वीडियो शेयर की थी, जिसमें वो मुहमद दानिश के साथ क्यूट वाक करती नजर आई थी इस वीडियो को देखने के बाद लोगों ने आरुनिता का नाम मुहमद दानिश से बुरी तरह जोनना शुरू कर दिया था और कई खबरे भी ऐसी बनाई थी, ये बास सुनकर आरुनिता को बहुत गुस्सा आया और पहली बार आरुनिता का ऐसा रोदर रूट देखा गया जब आरुनिता ने सबके सामने इस फोटो का जबाब दिया वो अपना गुस्सा परदास नहीं कर पाई और नोने एक फोटो को शेर करते हुए उसमें भाई बहन का बॉन लिखा था आरुनिता ने बताया कि वो दानिश को भाई जैसा मानती है आरुनिता सिर्फ दानिश को ही नहीं बोलती थी भाई बलकि आशीश निहालतारो और जितने भी लड़के उनके साथ सेट पर थे उन सबी को भो भाई कहकर बुलाती थी सिवाए पवन को छोड़कर अब पवन दीप और आरुनिता का क्या रिष्टा है वो तो वही जाने लेकिन आरुनिता और पवन का रिष्टा सब को समझ में भी आता है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आरुनिता का नाम किसी भी शक्स के साथ जोड़ा जाए अरुंता ऐसी क्यूट लड़कियां जिनकी हर किसी से अच्छी दोस्ती हो जाती है उन्होंने इंडियन आइडल के मंच पर भी हर किसी के साथ खुब सूरत यादे बटोरी है हर किसी के साथ खुब मौच मस्ती किये और साहिली कामले भी इनकी सबसे अच्छी दोस्त मानी जाती है और सबकी वो बहुत रिस्पेक्ट भी कती है तो आपको अरुनिता पवन के रिष्टे के बारे में क्या लगता है पॉमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं